ओके, तो एरे की स्लाइसिंग के बाद में अब NumPy की जो डेटा टाइप्स होते हैं ना, उसको समझने के लिए मैं बनाता हूँ हमारा फिफ्थ चैप्टर, और इस पर लिख देते हैं NumPy array data types, या बहुत बड़ा हो जाएगा, इसको सिंपल लिखते हैं data types, ठीक है, डॉट पाई। देखो जैसे कि डेटा टाइप आपने पाइथन पे देखा था, है ना, पांच तरीके के डेटा टाइप थे, ठीक है। एक बार रिवाइज कर लेते हैं पांचों डेटा टाइप को। यहाँ लिख देता हूँ मैं data types in python, ठीक है। हम NumPy की बात नहीं कर रहे अभी, NumPy मॉड्यूल की बात नहीं कर रहे, हम नॉर्मल स्टैंडर्डाइज python की बात कर रहे हैं, ठीक है। पहला वाला कौन सा था डेटा टाइप, उसमें स्ट्रिंग था, है ना। दूसरा क्या होता है, इंटीजर, ठीक है। तीसरा क्या है, फ्लोट। चौथा बुलियन। अगर आप भूल गए हो तो एक बार आप जो प्लेलिस्ट डली हुई है उसको आप एक बार वापस रिवाइज कर लो, ठीक है। और पांचवा डेटा टाइप क्या था, कॉम्प्लेक्स, ठीक है। ये पांच तरीके के डेटा टाइप हमने देखे थे। मैं इसको वर्ड वेब कर देता हूँ, ओके। अब अगर हम NumPy मॉड्यूल की बात करें कि इसमें डेटा टाइप कैसे होते हैं, तो मैं इसमें लिखता हूँ data type in NumPy, ठीक है। देखो लगभग लगभग सेम होता है दोनों में, दोनों में कोई खास अंतर नहीं है, बट इसमें थोड़े से ज़्यादा होते हैं। पाइथन में हमने पांच देखे, इसमें हम थोड़े से ज़्यादा होते हैं, उसका थोड़ा एक्सटेंशन होता है, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे सबको लिखता हूँ पहले, ओके। जैसे कि एक डेटा टाइप आपका होता है इंटीजर। इंटीजर को ये लोग डिनोट करते हैं आई से, तो आई फॉर इंटीजर ऐसे लिख देता हूँ मैं, ठीक। ये वन हो गया क्या, मैंने आई किया है उसको, I for sorry I for integer. Second, second ले लो B, B for boolean, okay. Third हो गया आपका यू, यू फॉर अनसाइंड, क्या, इंटीजर। ये क्या होता है इसको भी हम समझेंगे। एफ फॉर फ्लोट। इसमें बहुत सारी चीज़ों का ना मैं एग्जाम्पल आपको नहीं दूंगा, ठीक है। जो मेजर मेजर जो कॉमन यूज़ होते हैं हम उसका एग्जाम्पल लेंगे और उसी एग्जाम्पल में आपको मैक्सिमम चीज़ें समझ में आ जाएंगी। और रही बात पूरे का एग्जाम्पल लेने की, तो हम जब एक लाइव प्रोजेक्ट बनाएंगे ना लास्ट में, तब ये जितने भी डेटा टाइप हैं हम सारे सारे डेटा टाइप को उसमें एग्जीक्यूट कर लेंगे, ठीक है। तो एफ फॉर फ्लोट हो गया। सी होता है इसमें, सी फॉर होता है कॉम्प्लेक्स फ्लोट, कॉम्प्लेक्स फ्लोट, ठीक है। एक और डेटा टाइप होता है एम, स्मॉल एम, ठीक है, इसमें कैपिटल एम भी होता है। एम फॉर होता है टाइम डेल्टा, और जो कैपिटल एम होता है उसका मतलब होता है date time, for date time, D A T E T I M E, okay. उसके बाद ओ होता है, कैपिटल ओ, कैपिटल ओ होता है ऑब्जेक्ट के लिए। मैं इसको आपको रिवाइज करा रहा हूँ क्योंकि इसको आपको रटना पड़ेगा, क्योंकि जब हम इट स्टैंडर्डाइज करेंगे या कन्वर्ट करेंगे ना कोई भी डेटा को, इनपुट डेटा को हम अपने एक्सपेक्टेड डेटा टाइप में, तब इन सब की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है, ठीक है। मैं आगे अभी आप लोग को दिखाता हूँ उसको। फॉर स्ट्रिंग्स होता है, ठीक है, कैपिटल एस फॉर स्ट्रिंग होता है, और यू होता है एक इसमें, यू होता है यूनिकोड स्ट्रिंग के लिए, फॉर यूनिकोड स्ट्रिंग, ठीक है। कोई भी यूनिकोड पे चेंज करना रहता है ना, हिंदी इंग्लिश या जब भी कोई इनपुट रहता है। और एक और होता है capital V. Capital V basically ना मेमोरी के लिए होता है, एक मेमोरी एलोकेशन यूनिट होती है इसमें फिक्स चंक के लिए, उसके लिए यूज़ होता है। तो मैं इसको बहुत ज़्यादा ब्रीफ नहीं करूँगा, ये हम किसी टिपिकल एग्जांपल जब लेंगे तो उसमें मैं आपको समझाऊंगा इसके बारे में। अभी तो सीधे हम लाइव एग्जांपल पे आते हैं कि ये हो गया, ओके। तो अब मान लो मैं NumPy के किसी डेटा को, किसी एरे को चेक करते हैं उसका डेटा टाइप। तो डेटा टाइप Python में तो नॉर्मल होता है, इसमें हम उसको dtype से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो मैं कमेंट ले लिया, अब कमेंट में यहाँ लिख देता हूँ checking the data type of NumPy array, ठीक है। इसको हम किससे करते हैं, यहाँ लिख देता हूँ मैं dtype से, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इंपोर्ट कर लेता हूँ पहले, इंपोर्ट NumPy as np, ठीक। और एक ले लेता हूँ शरद, इसके अंदर मैं एक एरे ले लेता हूँ तीन चार वैल्यूज़ की, np डॉट एरे, और इसके अंदर मैं ले लेता हूँ, समझो कुछ वैल्यू ले लेते हैं, वन टू थ्री फोर, ये चार वैल्यू ले लेते हैं, ठीक है। और देखो ये चार वैल्यू आप देखोगे तो आपको तो ये साफ साफ दिख रहा है ना कि ये चार वैल्यू जो है, ये चार वैल्यू क्या है, ये चार वैल्यू इंटीजर है, ये तो हमको साफ साफ दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन मुझे इसका जब डेटा टाइप पता करूँगा तो होता क्या है कि NumPy किसी और तरीके से काम करता है, वो सीधे सीधे जवाब नहीं देता, वो घुमा फिरा के जवाब देगा, ठीक है। देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका, मैंने ऐसे क्यों बोला। इसका मैं प्रिंट करता हूँ और क्योंकि मुझे शरद का डेटा टाइप चेक करना है तो मैं शरद डॉट यहाँ dtype कर दूंगा, ठीक है। तो मुझे इसका डेटा टाइप दिखेगा। अब मैं इसका अगर डेटा टाइप को एग्जीक्यूट करूंगा तो देखो मेरे पास क्या आंसर आ रहा है। मुझे पता है ये इंटीजर है ना, लेकिन देखो आप I N T thirty two, इसने बाइट को भी ले लिया साथ में। By default I N T thirty two, एक बाइट, एक वैल्यू कितने बाइट की होती है, एट बाइट की। इसने क्या किया, उसको I N T thirty two ऐसे ले लिया इसने, ठीक है। इंटीजर है ये बता रहा है, लेकिन साथ में ये एक एड ऑन कर दिया। ये NumPy होता है। NumPy बेसिकली क्या है, न्यूमेरिकल पाइथन, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया। तो हर चीज़ ये न्यूमेरिकली ही समझाएगा आपको, सीधे सीधे नहीं बोलेगा, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ओके। अब नीचे आ जाओ। अब क्या हो अगर हम एक एरे के अंदर स्ट्रिंग पास करें, ठीक है। अब यहाँ पे फिर मैं ले लेता हूँ, इसी को ले लेता हूँ, ये आटा हो गया, डाटा है ये, डेटा है ये, sorry, data type of NumPy array string ले लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। क्या हो अगर मैं स्ट्रिंग की बात करूँ तो मैं इसको एज इट इज़ पहले उठा लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। बस इसमें वैल्यू चेंज कर दूंगा ताकि हमारा टाइम बचे। अब इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ एप्पल, दूसरी वैल्यू पास कर देता हूँ बनाना, जो भी है, मैं स्पेलिंग उसका गलत लिख दूंगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग को समझ में आ जाएगा। यहाँ लिख देता हूँ चेरी। अब इस तीन वैल्यू का मुझे चेक करना है डेटा टाइप, तो मुझे पता है कि ये स्ट्रिंग है, लेकिन ये फिर मुझको सीधा सीधा जवाब नहीं देगा। ये मुझे क्या बोलेगा मालूम, यू सिक्स. अब आप देखो यू क्या है, U is for Unicode string, ठीक है। तो ये मुझको बोलेगा कि ये एक यूनिकोड स्ट्रिंग है, वो भी सिक्स देगा, देखना मुझे यू सिक्स देगा ये, देखो, ठीक है। तो आपको ये शॉर्ट फॉर्म से आपको मैक्सिमम चीज़ें समझनी भी पड़ेंगी, ठीक है। I N T I B boolean U unsigned integer, देखो इस कैपिटल यू है, स्मॉल यू नहीं है, है ना, ठीक है। अब थोड़ा सा और कॉम्प्लेक्स चीज़ बताता हूँ आपको, थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा अरे क्या कर रहे हैं हम लोग को समझ में नहीं आ रहा है। अभी आगे वाला ऐसा ही लगेगा आपको जब हम ना कन्वर्ट करेंगे। हमने कन्वर्शन देखा है ना, जब हम कोई स्ट्रिंग को इंटीजर में चेंज करते हैं, इंटीजर को स्ट्रिंग में चेंज करते हैं, भले उसका टाइप सेम होता है, बस उसमें अगर कोई इंटीजर है उसको स्ट्रिंग में चेंज करते हैं तो देखो वो इन्वर्टेड कॉमा में शो हो जाता है बस, है ना। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें और ये कॉम्प्लेक्स कर देगा इसको। मैं यहाँ पे लेता हूँ एक क्रिएटिंग एरे विथ अ, इसको बोला जाता है डिफाइंड डेटा टाइप, ठीक है, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, डिफाइंड डेटा टाइप।
ये क्या करता है डिफाइन डेटा टाइप बेसिकली, मैं डेफिनेशन लिखूंगा तो बहुत लंबी हो जाएगी। आ, ये क्या करेगा, एक ऑप्शनल आर्ग्यूमेंट दे देगा हमको dtype का। जो मैंने dtype दिया है ना, ये dtype को हम एक ऑप्शनल आर्ग्यूमेंट के जैसे यूज़ करेंगे और ये डिफाइन करेगा कि हमको कौन सा डेटा टाइप अभी उस एरे एलिमेंट में आ, समझ लो आ, फिक्स करना है या इम्प्लीमेंट करना है। ठीक है, मैं स्ट्रिंग को कैरेक्टर बनाना चाहता हूँ, स्ट्रिंग को इंटीजर बनाना चाहता हूँ, इंटीजर को स्ट्रिंग बनाना चाहता हूँ, किसी को न्यूमेरिक बनाना चाहता हूँ, तो मैं कैसे कर सकता हूँ, ये उसके बारे में dtype के थ्रू हम करेंगे। तो मैं यहाँ पर एज इट इज़ अभी इसको कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, पुराना वाला वैल्यू। ठीक, अब आप देखो ये वन टू थ्री फोर है। ठीक है, ये मुझको पता है ना कि ये तो एक इंटीजर है। अब मैं क्या करूँगा, इसको बोलूँगा कि ओके भाई, इसके आगे आ जाता हूँ मैं, यहाँ पे मैं लगाऊंगा एक कॉमा और यहाँ लिखूंगा dtype। देखो आ गया D type is equal to, अब मैं यहाँ पर कर दूंगा कैपिटल एस। अब आप ऊपर जाओ, कैपिटल एस क्या है, कैपिटल एस फॉर स्ट्रिंग। ठीक है, अब देखो ये क्या करेगा, मुझे मुझे अजीब सा आउटपुट देगा ये। ठीक है, ये मुझको हो सकता है बूलियन पे दे। अब आप देखो मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ, ये dtype मैंने कर दिया ना, मैं काम करता हूँ dtype तो करूँगा, साथ साथ पहले वैल्यू भी प्रिंट कर देता हूँ इसकी, प्रिंट, और डायरेक्टली शरद को एक बार प्रिंट कर देता हूँ। इसका डेटा टाइप में इसका आंसर क्या आने वाला है आप वो भी देख लो। ये क्या करेगा मालूम, ये ये दोनों को कॉन्कैटिनेट करेगा, स्ट्रिंग और इंटीजर। स्ट्रिंग मैंने दिया है ना, तो ये क्या कर देगा, बी उसके अंदर स्ट्रिंग की वैल्यू डाल देगा, बी उसके बाद कॉमा वन, मतलब बी इन्वर्टेड कॉमा वन, फिर बी इन्वर्टेड कॉमा टू, देखो आप, और इसका डेटा टाइप कर देगा एस वन। ये देखो B comma one, B comma two, देख रहे हो आप, बहुत कंफ्यूजिंग, बहुत कंफ्यूजिंग, लेकिन ईजिली आपको आगे अब अभी हम करेंगे ना, चैप्टर में बढ़ते जाएंगे तो ईजिली आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगता है। इसी में आप जैसे आई है, यू है, एफ, एस, ठीक है, आई स्मॉल आई, मैं आपको दिखा रहा हूँ, स्मॉल आई, स्मॉल आई, ठीक है, ये वाला, और small U, small I, small U, small F, और कैपिटल एस और ये कैपिटल यू, इन सबसे ना आप साइज भी डिफाइन कर सकते हो। ठीक है, साइज डिफाइन कैसे करोगे, जैसे कि आपको फोर बाइट्स का इंटीजर डिफाइन करना है मान लो, ये आपको ज़रूरत पड़ेगी, ये सब मशीन लर्निंग में ज़रूरत पड़ती है इसकी, है ना। तो मैं आपको जस्ट एग्जांपल दे रहा हूँ, उस पर बहुत डीप नहीं घुसेंगे, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। अभी मैं यहाँ पे लेता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि स्टार्टिंग से लिखता हूँ, now we will क्रिएट एन एरे, ठीक है, with data type, data type of four byte integer कर देता हूँ, ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। ये मैं कैसे करूँगा, सबसे पहले तो मैं as it is copy paste कर लेता हूँ इसको, import numpy as N P, Sharad नाम का वेरिएबल ले लिया, एन पी डॉट एरे, उसके अंदर फिर मैंने पास कर दी वैल्यू। अब ये जस्ट आगे में मैं क्या करूँगा, इसके इसकी वैल्यू डिफाइन करने के बाद दूंगा कॉमा, और यहाँ पर फिर मैं dtype लूँगा। मैंने बोला dtype आर्ग्यूमेंट का हम यूज़ कर सकते हैं एक्सटर्नल या कोई डेटा को एक्सपेक्टेड करने के लिए। अब मैं यहाँ पे इसको लिखूंगा, देखो कॉमा दूंगा और यहाँ पे लिखूंगा I four. I four is for what, देखो आई क्या होता है, for integer, I for integer, ठीक है। और ये क्या वैल्यू है, ये इंटीजर वैल्यू है, इसको मुझको असाइन करना है। मैंने क्या बोला इसको, I for integer, okay integer तो इंटीजर ही है, ठीक है, इसका डेटा टाइप, लेकिन four, four is for what, four byte, ठीक है। मैंने इसको बोला कि इसको आप फोर बाइट पे आप चेंज कर दोगे, ओके। अब मैं एक काम करता हूँ, दोनों को प्रिंट करता हूँ। मैंने अभी टाइप भी प्रिंट किया, अब उसके साथ में मैं शरद को भी प्रिंट करता हूँ, ताकि दोनों का जो वैल्यू आएगा वो वैल्यू आपको सामने स्क्रीन पे दिखे। तो ये जो वैल्यू है ये तो एज इट इज़ प्रिंट हो जाएगी क्योंकि ये इंटीजर ही है, ठीक है। तो वन टू थ्री फोर प्रिंट हो जाएगा, और इसका डेटा टाइप क्या होगा, एट इंटू फोर कितना हो गया, थर्टी टू। देखो नीचे वन टू थ्री फोर आ गया और I N T thirty two, ठीक है। इस पर बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन पे मत जाओ, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन पे मत जाओ, इसका हम बहुत डीप में अभी मशीन लर्निंग ए आई मैं सब सिखाऊंगा आपको धीरे धीरे, उसमें आप पूरी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। कुछ कुछ चीज़ें क्या है कभी कभी रटने के लिए बनती हैं <laughs> तो उसको फ़िलहाल रटो, आगे आपको क्लियर हो जाएगा वो। अब इसमें एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे ये इंटीजर था, हमने इसको इंटीजर वैल्यू दे दी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर यहाँ पे स्ट्रिंग होता और मैं इसको इंटीजर वैल्यू पास कराता तो ये एक एरर रेस करेगा, ठीक है, विदाउट सेइंग एनीथिंग। कैसे करेगा वो भी हम देखते हैं, ठीक है। मैं यहाँ लिखता हूँ कि जस्ट सपोज, तो कैसे लिखूँ, इफ़ अ टाइप, ठीक है, is given in which the elements can not be casted, ऐसे करता हूँ, ठीक है। देन जो NumPy है वो एक एरर रेज कर देता है, ठीक है, will raise error, ठीक है।
मतलब ये हुआ कि what if a value can not be converted, आप ऐसे समझो। ओके, क्या होगा अगर, अगर मैं उसकी जगह एक मिक्स दे दूं, कॉम्प्लेक्स पे दे दूं, एक स्ट्रिंग और एक नंबर दोनों पास कर दूं तो क्या होगा। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, इंपोर्ट NumPy एंड np, इसके अंदर हमने इंटीजर वैल्यू दे दी। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर इंटीजर ना देके, इंटीजर ना देके मैं यहाँ पे दे देता हूँ पहला स्ट्रिंग, दूसरा स्ट्रिंग ही देता हूँ बट उसको दे देता हूँ इंटीजर। मतलब इंटीजर ही था ये, लेकिन उसको मैंने स्ट्रिंग के रूप में दे दिया, ठीक है, ऐसा कर देता हूँ कुछ। और अब इसको बोलता हूँ कि भाई चेंज करना है आपको, मतलब यहाँ पे लगाना है कॉमा और यहाँ पे चेंज करना है D type, D type is equal to, यहाँ पे इसको कर दो I, I is for what, integer, इसको इंटीजर पे चेंज कर दो। तो देखो ये स्ट्रिंग है, ये हमको पता है, क्योंकि ये वैल्यू भले अंदर की इंटीजर है लेकिन बाहर में कॉमा लगा मतलब ये स्ट्रिंग है, तो ये वैल्यू तो स्ट्रिंग में चेंज हो जाएगी, लेकिन व्हाट अबाउट ए, ए कैसे चेंज होगा, स्ट्रिंग में नहीं होगा, सॉरी इंटीजर में कैसे ये चेंज होगा, नहीं होगा। ये तो स्ट्रिंग है तो है, ए को तो हम इंटीजर में चेंज कर ही नहीं सकते क्योंकि ए कोई वैल्यू है ही नहीं, ना वन है ना टू है ना थ्री है, कुछ नहीं है। तो ये क्या करेगा, एरर ले आएगा। देखो एग्जीक्यूट करता हूँ मैं इसको, ये देखो आ गया एरर यहाँ पे, लाइन 42 एनपी एरर, ये value error invalid literal for I int with base 10, ये आ गया कुछ कुछ एरर ए, ये देखो ये दिखा रहा है ए, ए वाले में एरर है, ठीक है। तो ये इंस्टेंट एरर जनरेट कर देता है, ठीक है। तो ये गलती मत करना कभी भी, ओके। अब नीचे आ जाता हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर कोई एग्जिस्टिंग एरे आपके पास है और उस पर आप किसी डेटा टाइप को कन्वर्ट करना चाहते हो तो कैसे करोगे। ओके, मैं यहाँ लिखता हूँ एक converting data type on existing array, ठीक है। इसके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन ये होता है कि एक ए एस टाइप फंक्शन होता है, ए एस टाइप फंक्शन, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ A S type, single A, A S type function. ये फंक्शन क्या करता है, एक कॉपी बना देता है उस अरे की, जो भी एरे एग्जिस्टिंग है उसकी एक कॉपी बना देगा। तो उससे क्या होगा कि एरर जनरेट नहीं होता है जनरली, क्योंकि ये टेस्ट एंड ट्रायल हो गया फिर एक तरह से।
ठीक है। और उसके थ्रू आप क्या कर सकते हो कि जब आप कॉपी बना दिए ए एस टाइप से, तो कोई भी डेटा को आप अपने हिसाब से कोई भी आर्ग्यूमेंट, कोई भी पैरामीटर देके आप उसको चेंज कर सकते हो। जैसे कि, जैसे कि स्ट्रिंग के लिए मैंने आपको बताया था कि आप कैपिटल एस यूज़ करोगे, एफ फ्लोट के लिए करोगे, स्मॉल एफ, आई के लिए करोगे, मतलब स्मॉल आई करोगे इंटीजर के लिए, ठीक है। वैसे ही आप डायरेक्टली भी लगा सकते हो, एफ नहीं लगाना है आपको, आप फ्लोट लिख दो, आपको आई नहीं लगाना है आप I N T लिख दो, आप ऐसे भी कर सकते हो। तो इसको एक एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है। ये क्या हो गया, कैपिटल ओ हो गया है क्या, ओके कैपिटल ओ हो गया है, तो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अब इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं, मैं एज इट इज़ इसको पहले पेस्ट करता हूँ, ठीक है, और इसको हटा देता हूँ, इसको नीचे ले आता हूँ, शरद एन पी, और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ ना, कुछ बुलियन टाइप की वैल्यू देता हूँ, ठीक है, ऐसे नहीं देता, यहाँ पे कर देता हूँ one point one comma two point one कर देता हूँ इसको, ठीक है, इसको थ्री पॉइंट वन कर देता हूँ, ऐसी कुछ वैल्यू दे देता हूँ, ओके। अब देखो ये कौन सी वैल्यू है, इसका टाइप क्या है, ये टाइप तो आप समझ रहे हो ना कि ये बुलियन है, है ना, मुझे इसको इंटीजर में चेंज करना है, ओके। तो मैं क्या करूँगा, डायरेक्टली इंटीजर में चेंज नहीं कर सकता यहाँ पे कि मैं सीधे यहाँ पे जाऊँ, यहाँ पे जाऊँ और यहाँ लिख दूँ D type is equal to I. मैं ऐसे करूँगा तो ये एरर आ जाएगा, क्योंकि ये इसमें चेंज नहीं करेगा। या ध्यान रखना आप, NumPy है, आपको इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको एक नए वेरिएबल में सेव करना पड़ेगा। आप यहाँ पे एक शरद वन नाम का वेरिएबल ले लो और इसके अंदर क्या करो, जो शरद है, शरद को क्या करो, उसके अंदर जो वैल्यूज़ हैं उसमें आपको करना पड़ेगा ए एस टाइप, ठीक है। शरद की वैल्यू को ए एस टाइप करके इसके अंदर मुझे आई पास कराना है, मतलब इंटीजर को पास कराना है। मैं बुलियन को इंटीजर में चेंज करना चाहता हूँ तो मैं ऐसे चेंज करूँगा, मतलब उसको एक नए वेरिएबल में सेव करवाऊंगा, जो मैंने इसलिए आपको बोला कि एक नया बनाना पड़ेगा हमको, ठीक है। अब मैं प्रिंट कर देता हूँ, किसको प्रिंट कर दूँ, शरद वन को, ठीक है। और अब जो शरद वन बना है अब उसका हम डेटा टाइप भी चेक कर लेंगे। अब बैक आ जाओ, इसको सेव कर देता हूँ, ठीक है, एग्जीक्यूट करें। हम्म, आ, ये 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 आ, कहाँ पर हमने क्या गलती करी है, आ, ओके एक मिनट, इंपोर्ट कर दिया मैंने, फिर मैंने शरद ले लिया और ये एक बुलियन वैल्यू ले ली, उसके बाद फिर मैंने नया शरद वन बनाया, ठीक है, उसके अंदर मैंने ठीक है, मैंने प्रिंट कर दिया, ओके, और फिर प्रिंट करके उसका dtype लिया। यस, मैंने ठीक किया हुआ है। तो ये ए क्यों ले रहा है ऐसा प्रॉब्लम? अच्छा अच्छा अच्छा, ये वाले में ना, ये वाले में, ओके ओके ओके। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको यहाँ से थोड़ा देर के लिए मैं ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। इसको आप लोग बाद में अपने हिसाब से कर देना। मैंने कमेंट आउट कर दिया, अदरवाइज ये इसके आगे का फंक्शन एग्जीक्यूट नहीं होगा, ठीक है। ये देखो आ गया वन टू थ्री, है ना, ये वन टू थ्री हो गया। ये बुलियन था, बुलियन से ये I N T में चेंज हो गया, तो ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, और उसका डेटा टाइप मैंने लिख दिया। यहाँ पे देखो I N T thirty two आ गया, ठीक है। सिंपल था। आप, आप यहाँ पे अगर आप ये नहीं लिखना चाहते आई ऐसे, तो आप यहाँ पे ना I N T भी लिख सकते हो डायरेक्ट, लेकिन कॉमा हटा देना, ठीक है। आप ऐसे भी लिखोगे तब भी ये चीज़ एग्जीक्यूट हो जाएगी, ठीक है। इसको एग्जीक्यूट करें, एक नया ले लेते हैं यहाँ पे, तब आपको क्लियर होगा। 4.1, ओके। देखो इसको एग्जीक्यूट करते हैं, देखो हो गया एग्जीक्यूट, है ना। तो ऐसे भी कर सकते हो। मैं आपको NumPy के तरीके बता रहा हूं, मैंने इसीलिए यहाँ पे आई दिया। आप ऐसे ही लिखो, वो बेस्ट रहेगा। उससे जो कोडर होगा, जो आपके साथ और लोग काम कर रहे हैं, अगर वो कंटिन्यू NumPy पे काम कर रहे हैं तो उनको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि हाँ ये NumPy के थ्रू अच्छे से हुआ है और जो भी है, ठीक है। अब जैसे आपको बुलियन पे चेंज करना है, अब मान लो ये एक वैल्यू हो जाती वन टू थ्री फोर कुछ, मैं यहाँ लिख देता हूँ, चलो इसको उठाता हूँ, पूरा कॉपी करता हूँ, एक एक का एग्जाम्पल लेते हैं, अच्छे से लेंगे। करना डेटा टाइप और एग्जिस्टिंग एरे, जैसे मैं इसको ले लेता हूँ, इसको हटा देता हूँ, यहाँ पे कर देता हूँ from I N T E A integer to boolean, ये करके देखते हैं अपन, ठीक है। तो हमको यहाँ पे क्या लेना पड़ेगा, हमको लेना पड़ेगा यहाँ पे पहले तो इंटीजर वैल्यू, मैं वन ले लेता हूँ, ज़ीरो ले लेता हूँ, देखो आपको दिखा रहा हूँ मैं कुछ, ठीक है, थ्री ले लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने तीन वैल्यू ली यहाँ पे, मैंने इसको नए में सेव किया, शरद वन पे सेव किया, ए एस टाइप, ये सब कुछ एज इट इज़ लिख दिया हूँ। बस यहाँ पर मैं दो चीज़ें लिख सकता हूँ। देखो बी फॉर क्या है बुलियन के लिए, या तो मैं बी लिखूंगा, बी लिखूंगा, या तो मैं बुलियन के लिए बी डबल ओ एल लिखते हैं पाइथन पे, है ना। तो या तो मैं यहाँ बी लिख दूँ या फिर मैं यहाँ बूल कर देता हूँ। चलो मैं यहाँ बूल कर देता हूँ, ठीक है, तो क्या ये रन होगा? यस रन होगा, लेकिन ये बूल पे कैसे रन होगा? ये क्या करेगा? ट्रू फॉल्स ट्रू। एग्जीक्यूट करूं, ये देखो, क्योंकि जीरो क्या होता है? जीरो हमेशा फॉल्स होता है। ट्रू ट्रू आ गया। इसका टाइप क्या है? बूल। ओके, मैंने यहाँ पे बूल बोला है ना, सॉरी मुझको फ्लोट बोलना है और मैं बूल बोलता गया हूँ, सॉरी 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 सॉरी, मैं उसके लिए शर्मिंदा हूँ, I am really sorry. Actual में दिमाग में मेरे फ्लोट ही चल रहा है लेकिन मुंह से बूल निकल रहा था, तो उसके लिए सॉरी। ठीक है, आई थिंक आपको समझ में तो आ गया होगा ये चैप्टर पूरा। तो एक बार जितने भी होते हैं ना, जो जो होते हैं ये पूरे डेटा टाइप, ये पूरे डेटा टाइप, इसको आप एक बार पढ़ लेना, ठीक है, पूरे डेटा टाइप को पढ़ लेना आप एक बार। जैसे मैंने रटा हुआ है, मुझे पूरा रटा है, मुझे पता है कि इंटीजर होता है, बुलियन होता है, अनसाइंड इंटीजर होता है, फ्लोट होता है, कॉम्प्लेक्स फ्लोट होता है, टाइम डेल्टा है, डेट टाइम, ऑब्जेक्ट, स्ट्रिंग, है ना, और वी फॉर होता है आपका जंक, ठीक है, ये लास्ट वाला मेमोरी जंक, ठीक है। तो ऐसे आप इसको पूरा रटो, नहीं रटोगे तो आप यहाँ पे एन टाइप के कन्वर्शन के लिए आपको वापस नोट्स खोलना पड़ेगा, आपको वापस एक बार देखना पड़ेगा कि कोई किसी और ने यूट्यूब पे ट्यूटोरियल बनाया है क्या, इसको कैसे कन्वर्ट करना है क्या, ऐसे करना पड़ेगा। तो इसलिए खैर मैंने यहाँ नोट भी दे दिया आप लोगों को, नोट्स के हिसाब से आप इसको याद करते जाना, आपको क्लियर हो जाएगा सब चीज़ें। ओके, तो आई थिंक आपको ये चैप्टर पूरा समझ में आ गया होगा डेटा टाइप वाला। और नेक्स्ट चैप्टर में मैं आपको इसकी कुछ कुछ एड ऑन चीज़ें होती हैं, हम उस पर भी डिस्कशन करेंगे, ठीक है, सिक्स चैप्टर पे। चलो इसको रोकते हैं यहाँ पे। ओके।